आज आप लोगो मैं एक solution देने वाला हूं जो की होने वाला है आपको जो एंडूइट का डाटर की फोल्डर का आप लोग एकसेस नहीं कर पाते हो आपको मैं बता हूं किस तरीके से उस प्रॉब्लम को जो फिक्स करना है जब भी आप जैड आर्चीवर को उपन करते हो तो उ उसका एकसेस नहीं मिलता बैसिकली एंडूइट 14 के अंदर और यह प्रॉब्लम आपको देने के मिलती है उससे नीचे कि जो भी एंडूइट वर्जान है उसके आप लोग एकसेस कर सब्सक्राइब आप यार देखो इस वीडियो को तुम लोग पूरा देख लेना क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद तुम लोग और कोई भी वीडियो देखने की जरूत नहीं पड़ेगी तुम लोग को पूरा प्रॉपर सॉलुशन बता हूँआ कि तुम्हें किस तरीके से जो इसको एकस करना है तो सबसे पहले चीज में तुम्हें दिखा तूँ जो मेरा यह लिखा था कैंट यूज इस पॉल्डर अब तुम बैसिकली आप दो आपको दिस्क्रिप्शन के अंदर वी जो लिंक देखने मिल जाएगा अब लोग वहां से भी इसली इनको डाउनूड कर सकते तो आपको सबसे पहली चीज क्या करना है आपको शीजू को आपको जो इंटरफेस देखने मिल जाएगा तो आपको सीधा स्टाट बटन पर क्लिक करना है अब यहां पर यहां पर आपको बोला कि आपको डिवलोपर ऑप्शन को करना है तो यहां पर जितनी भी चीज़े लिख आ रहे हैं आप लोग एक बार उनको ध्यान से कर लेना ताकि आपक आप वर्जनस में जाना आपको वर्जन नंबर देखने में लेगा बैसिकली जादर जेए बिल्ड नंबर के अपर लिखा आता है अब इसके अंदर एंडर नमर के अंदर वर्जन नमर पर जैसे आप करोगे तो यहां पर जो पास्वड डालने की बाद जो आपको पर options जो ऑन हो चुका है अब यहाँ पर आपको जो दो चीज़ों का दियान नहीं है पहली चीज़ जो आपका USB डीबगिंग है इसको आपको अन करना है यह आपको अन होना बहुत जाद जरूरी है उसके बाद आपको आना wireless डीबगिंग में और यहाँ पर इसको भी आगे जो करना और यहां पर alarm notification को अन कर देना उसके बाद बैक करना आपको फिर यह वापिस से मांगेगा developer option के अंदर आपको जाना है वापिस से और यहां पर आपको जो दिखेगा wireless डीबगिंग अब आपको एक चीज़ में पहले पहले आपको क्लियर कर दो कि आपको इसको यूस कर आपको पैरिंग का option आजाए कि यहां पर code डाल लेता है 997693 अब इसको आपको जो same code आपको यहां पर डाल देना है आपकी जो pairing in progress के अंदर चली जाएगी अब basically है मैंने already इसको connect किया हुआ है तो इसलिए मुझे यहां पर नीचे Shizuku जे already paired device दिखा रहा है तो आपको जैसी कुछ इस तरगी जो notification आ सकती है आप इसको simply okay कर देना अब यहां पर यार देखो एक problem है अभी तक जो आपका जो Shizuku है वो start तो हो चुका है लेकिन अभी आपके जो पूरी access है ना पूर नहीं मिला है तो अगर आप लोग अभी जैड़ा ची और प्रो को open करोगे तो वहां पर भी आपको access नहीं मिलेगा तो basically यहां पर कुछ आपको settings करनी पड़ेगी आपके सामने अगर यह extra step का कोई option आता तो आपको simply read help पर करना है और उसके बाद आपके सामने यह सारे options आ जाएंगे तो यहां पर आप अपना device देख तक तो कौन से brand का है Xiaomi का है या फिर Oppo का है तो मैं वापिस से यहां जाओंगा back और वापिस से जाओंगा मैं अपने developer options के अंदर यह चीज़ भाई मैं अपने oneplus के अंदर कर रहा हूं तो आप अपने device के coating देख लेना अब यहां पर मुझे मुझे ढूंड़ना है disable permission monitoring तो यह रहा हो option disable permission monitoring जैसे मैं इसको on कर दूँगा और वापिस से आता हूं मैं अपने शिजुगू app के अंदर तो यह देखो यह जो मेरा error यह भी fix हो चुका है अब मैं क्या करूंगा हम आपको दिखाता हूं simply अपना यह मैंने ओपन करना है यह गया मैं Android की settings में यह गया मै all time permission करते नहीं है अब वापिस से जाता हूं मैं data की folder में और यहां पर हम आपको दिखाता हूं कोई भी अगर मैं folder को open करूंगा तो easily open तो same यही process भी आपको जो करने ना इस यह सब करने के बाद आपके पास कोई भी दिक्कत अगर नहीं आएगी अगर आपको वीडियो समझ में नहीं आया ना तो भाई repeat करकर देख लेना क्योंकि solution आपको sit यही मिलने वाला है इसके लावा और कोई भी solution फिलाल नहीं है इसके बाकी मुझे और कुछ बताने की जरूत नहीं है आप लोग बहुत जादा स्मार्ट हो तो आप लोग खुद ही आइडिया लगा सकते हो कि अब आपको क्या करते है तो इस यूडियो में आपको वीडियो पसंद आयो वीडियो चली वीडियो लाइक जरू कर देना तो मिलते लिड़ tim वीडियो वीडियो लिज नहीं